हाई फ्रेंट्स मैं हूं अचला वर्मा और आज में बनाने वाल्यू अचारी अर्भी यह अर्भी में बचे वे आमके अचार के मसाले को यूज करके बनाऊंगी तो अगर आपको ही रेसिपी अच्छी लगे तो कीजे लाइक, सब्स्क्राइब कीजे मेरा चानल और प्रेंस करें बेल आइकन को जिससे आपके पास हमारी लेटेस एसी पीस की नोटिफिकेशन आ सके लेट्स गेट सबसे पहले हम अर्भी को बॉल करेंगे यहां पर मेरे पा हमें पानी अर्भी के लेवल जितना डालना है और अब हम प्रेशर कूकर को लिट से बंद कर देंगे और अब हम इन्हें बॉल करने के लिए रखेंगे हाई फ्लेम पे टू विसल्स तक और लो फ्लेम पे फॉर्दर टू टू त्री मिनट्स तक प्रेशर कूकर से पूरी स् में अच्छे से कूक हो जाती हैं तो आप टू विसल्स के पाद चेक भी कर सकते हैं अगर अर्भी कूक नहीं होती है तो आप फर्दर लो फ्लेम पर उसे टू मिनट्स के लिए रख दे जब अर्भी ठंडी हो जाए तब आप इनको पील करें और अब हम इन्हें कट कर अब हम पैन में डालेंगे वन टेबल स्पून मस्चर्ड ओईल यानि की सर्सो का तेल तेल गरम होने के बाद हम इसमें आड करेंगे वन बै फोर टी स्पून हिंग और थ्री बै फोर टी स्पून अजवायन अजवायन स्प्लटर होने के बाद हम इसमें आड करेंगे थ्री बै फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, थ्री बै फोर टी स्पून रेड चिली पाउडर, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, फ्यू सेकिंड्स तक मसाले को कुक करने के बाद हम इसमें आड करेंग salt थोड़ा कमी रखे, क्योंकि अचार के मसाले में भी नमक होगा, आप एड़ करेंगे 1.5 तीश्पून गरब मसाला और उपर से आड़ करेंगे 1.5 तीश्पून आम के अचार का मसाला, वैसे थो आम का अचार का मसाला हम सभी के घर पे होता ही है, लेकिन अगर आपके पास आम करचार का मसाला नहीं है तो आप इस step को skip कर सकते हैं लेकिन आप इसकी जगा एड़ करें juice of half lemon और अब अच्छे से mix करेंगे और अब उपर से आड़ करेंगे chopped green chilies अगर आप कच्छी green chilies नहीं खाते हैं तो आप starting में जब हमने मसाले डाले थे तब ही आड़ कर सकते हैं cook करने के लिए मैंने बात में आड़ करिये क्योंकि अर्भी के साथ कच्छी green chilies का taste अच्छा लगता है further 2-3 minutes तक low flame पे ही cook करेंगे तो अर्भी बन गई है अब हम इसे serving bowl में निकाल लेते हैं तो आम के अचार के मसाले को यूज़ करके हमने बनाए एक quickly अचारी अर्भी अगर आपको ये recipe अच्छी लगी तो शेयर कीजिए अपने views थांक्स वाचिंग झाल झाल